तो हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब। I am Atul Singh Valdiya, your teacher as well as your mentor. फिर आज हम एक बार देख लेते हैं CBSE के official sample paper को, क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट है हमारे लिए कि हम एक बार इस सैम्पल पेपर को गो थ्रू कर लें। ठीक है, आई होप मैंने जो आपको स्ट्रैटेजी बताई आप उसको फॉलो कर रहे होगे। तो आओ एक बार आपके साथ इस पेपर को डिस्कस भी कर लेते हैं, है ना। तो ये कुछ जनरल इंस्ट्रक्शन है कि पंद्रह मिनट पहले पेपर मिल जाएगा, तीन सेक्शन हो गए जो मैं आपको पहले वाली वीडियो में बता, बता चुका हूँ। ठीक है, सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं जो जो इंस्ट्रक्शन दे रखी है। चलो आगे पढ़ते हैं। देखो सेक्शन है हमारे रीडिंग स्किल से, जैसा कि आपको पता है कि आपका ट्वेंटी मार्क्स का रीडिंग स्किल रहने वाला है। एंड इसके अंदर देखो आपके दो पैसेजेस आने वाले हैं। आपको जैसे आपके सामने ये पैसेज दिख रहा होगा तुम्हें, एंड अगर मैं थोड़ा नीचे स्क्रॉल करूँ तो ये रहे इसके क्वेश्चंस, है ना। अच्छा, थोड़ा मैं तुमको आइडिया देता हूँ, देखो पैसेज किस टाइप का आने वाला है तुम्हारा। जैसे यहाँ पे बोला गया है complete the sentence by choosing an appropriate option. अब इस पैसेज के अंदर तुम्हारे एमसीक्यूज भी हो गए, पैसेज में तुम्हारे नॉर्मल सब्जेक्टिव क्वेश्चंस भी हो गए, याद रखना। ठीक है, तो दोनों टाइप का ये दोनों मिक्सअप आपका होने वाला है। एंड अगर मैं जैसे आपको एक क्वेश्चन करके दिखाऊँ सॉल्व उसका कि क्या किस तरीके से आपको सॉल्व करना चाहिए, तो जैसे मैंने ये क्वेश्चन पढ़ा पहले, ghost nets have been named so because they, ये चार ऑप्शंस हैं। अच्छा, मैंने पहले क्वेश्चन ही पढ़ लिया, पहले मैं सारे क्वेश्चन को गो थ्रू कर लूँगा, है ना। ज़्यादा लंबी वीडियो, ज़्यादा वीडियो लंबी हो जाएगी, इसलिए मैं पूरा एक एक क्वेश्चन पढ़ के नहीं दिखा रहा, तुमको बता रहा हूँ किस तरह से तुम अटेम्प्ट करोगे क्वेश्चन को। तो जैसे ये क्वेश्चन मैंने रीड कर लिया, अब मैं जाके पढ़ूंगा पैसेज, है ना। अब अच्छा, अब ये कंपलसरी नहीं है कि, है ना, जो मैंने पहला क्वेश्चन पढ़ा है तो उसका आंसर पहले ही पैराग्राफ में होगा, वो सेकंड में भी हो सकता है, थर्ड में भी हो सकता है। तो अब मुझे पैसेज को एकदम तसल्ली से पढ़ना है। तो ghost nets aren't supernatural but they are legitimately scarce. A ghost net is a fishing net that's been lost or abandoned in the ocean. They are were particularly appealing a part, part of the global ghost fishing problem, which includes fishing, uh, gear abandoned in the water. Any net or line left in the ocean can pose a threat to marine life just because a net is no longer used by the fishermen. मतलब यहाँ पे सिंपल मुझे ये दिख रहा है कि यहाँ पे जो ये फिशिंग नेट का यूज़ किया जा रहा है उसी के बारे में कहीं ना कहीं बात कर रहा है। अब मैं जाके एक बार ऑप्शंस देख लेता हूँ, क्योंकि यहाँ पे अगर मैं देखो ऑप्शन ध्यान से देखो, क्या, देखो कितना तगड़ा पेपर तुम्हारा बनने वाला है, क्यों बनने वाला है, तुमको पैसेज क्यों तगड़ा आने वाला है, मैं तुमको क्यों कह रहा था प्रैक्टिस करने के लिए, इसका रीजन ये था कि ये और मुझे है ना यहाँ पे अगर मैं देखूँ तो बच्चे बोलेंगे सर ये भी ठीक है, क्योंकि वो ऊपर लिखा हुआ है कि मरीन लाइफ को कहीं ना कहीं आपको हार्म कर रहा है, है ना, ये कहीं ना कहीं थ्रेट कर रहा है मरीन लाइफ को, तो बच्चे मरीन लाइफ को टिक करके आ जाएंगे। बट इसका आंसर ये नहीं है, इसका आंसर ये तो हो गया इसका मतलब क्या, क्यों हार्मफुल है, है ना, ये हार्म उसकी हो गई इफेक्ट। बट ये पूछ रहे हैं कि इसको ऐसा नाम क्यों दिया गया है, घोस्ट नेट इसलिए इसको नाम दिया गया बिकॉज ये एक आपका ऐसा नेट है जो पानी में छोड़ चुके हैं, जो फिशर्स थे उनसे पानी में गिर चुका है, वो ओशन में गिर चुका है, और वहां पे अब किसी कोई कोई इसको ओन नहीं कर रहा है ना, वो ऐसे ही वहां पे बहे जा रहे हैं बस। तो इसका option number C correct answer होगा, ठीक है। और बच्चे यहाँ पे क्या लगा देंगे, ऑप्शन नंबर ए। बात समझ में आ रही है। तो इस तरीके के तुम्हारे पैसेज आने वाले, तो इसके लिए तुम एकदम तैयार रहना, ठीक है।
और ये तुम्हारा जैसे तुमको बता दिया, देखो ऐसे तुम्हारे पैसेज टू रहने वाला है। पैसेज टू की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे जैसा मैं तुमको कह रहा था कि इस बार CBSE को पता नहीं क्या सूझा है, वो आपको डेटा कुछ उठा के देने वाला है और उसमें से कुछ भी कुछ क्वेश्चन पूछ सकता है। तो पता नहीं डीआई सेक्शन से ज़्यादा लगा हुआ हो गया CBSE को, कह सकते हैं, बट क्या करें, करना तो पड़ेगा। अच्छा, अगर मैं आपको आगे लेके जाऊँ तो ये तो हो गए इसके क्वेश्चंस थे हमारे। अब सेक्शन बी की बात करते हैं, आपकी राइटिंग स्किल्स की। सबसे ज़्यादा स्कोरिंग और सबसे ज़्यादा गलती करने वाला सेक्शन यही हो सकता है। इस बार CBSE आपके लिटरेचर में खेल रहा है, कैसे खेल रहा है वो आपको बता रहा हूँ बस इस राइटिंग सेक्शन के बाद, क्योंकि अगला सेक्शन वही आने वाला है। देखो अगर मैं आपको बताऊँ तो देखो जैसे कि मैंने कहा था कि नोटिस, दो नोटिस में से किसी एक में चॉइस आएगा, देखो बिल्कुल वही, इन दोनों में से किसी एक को आपको करना है, या तो ये करोगे या ये करोगे, है ना, दोनों नोटिस है आपके, है ना। अगर मैं आगे बात करूँ फिर है हमारे सामने आपका ये इनविटेशन। अब आपके जो इनविटेशन है उसमें भी देखो तुम्हारी चॉइस आने वाली है, दो में से कोई एक करना होगा। और सिमिलरली अगर मैं आगे तुमको बताऊँ तो फिर तुम्हारी ये जॉब एप्लीकेशन, ये है जॉब एप्लीकेशन नीचे वाली, और एक और होगा यहाँ पे आई थिंक, हाँ एक मिनट रुको, ये है तुम्हारा, हम्म, अच्छा दोनों ही इन्होंने वो दे दी। अच्छा नीचे वाली जॉब एप्लीकेशन है और ऊपर वाली तुम्हारी एडिटर वाली, हाँ ये तुम्हारी एडिटर वाली लेटर है, ऊपर वाली एडिटर की है और नीचे वाली तुम्हारी जॉब एप्लीकेशन है। तो मैंने तुमको कहा था कि जॉब एप्लीकेशन को पक्का कर लेना यार, ये फ्री फंड के नंबर होते हैं, इनको मत गवाओ, है ना। तो तुम इसको कर लोगे जॉब एप्लीकेशन, इसको तुम करके रखना, है ना। तो ये तुम जो फॉर्मूला मैंने बताया था, स्ट्रेटजी तुमको बताई, देखो उस मैंने कुछ भी हटके नहीं बताया, जो CBSE ने दे रखी है गाइडलाइन उसी को फॉलो करना है, है ना। और आगे अगर मैं आपको लिटरेचर वाले सेक्शन में लेके जाऊँ, देखो यहाँ पे कैसे CBSE आप, आपके साथ खेल रहा है। तो अगर मैं आपको लिटरेचर के पास लेके जाऊँ तो हाँ अभी ये, हाँ लिटरेचर से पहले आपको यहाँ पे राइटिंग सेक्शन में एक चीज़ और है, आर्टिकल्स, ये आर्टिकल और रिपोर्ट में देखो चॉइस आ रही है। अच्छा अब एक पॉइंट, एक चीज़ और, CBSE है ना अपने आर्टिकल रिपोर्ट में कुछ आपको की पॉइंट्स देगा, उसको आपको ध्यान में रखना है, ठीक है, उसको आपको ध्यान में रखना है। जो जो बात यहाँ बोली गई है मेनली जो आपका आर्टिकल या वो है रिपोर्ट है वो इन्हीं के आसपास होनी चाहिए, कोई अलग से कहानियाँ मत पेल देना, ठीक है। अच्छा जैसे यहाँ पे वर्ड लिमिट है 120 से 150, तो कोशिश करना है कि तुम 120 पर ही खत्म कर दो, है ना, क्योंकि टाइम तुमको सेव करना है, ठीक है। आगे अगर मैं आपको लेके जाऊँ लिटरेचर, तो अगर लिटरेचर सेक्शन को देखें तो लिटरेचर सेक्शन में ये पहला आपको देखो सीन पैसेज होने वाला है, रोड साइड स्टैंड वाली पोएम से। अच्छा एग्जाम में पोएम का नाम नहीं लिखा आएगा, याद रखना, ठीक है। तो आपके सामने दो सीन पैसेज आएंगे पोएम से, जिसमें से आपको किसी एक को अटेम्प्ट करना पड़ेगा। एक ये देखो ये रहा इसका ऑप्शन में, ठीक है, आपको इन दोनों में से किसी एक को अटेम्प्ट करना पड़ेगा। उसके अगर मैं आपको नीचे लेकर आऊँ फिर वापस, फिर आपका फिर आपका ये चैप्टर्स में से फिर दो सीन पैसेज चैप्टर में से आएगी, जिसमें से किसी एक को अटेम्प्ट करना पड़ेगा, ठीक है। और फिर देखो एक और आपका ये सीन पैसेज है, है ना। तो सीन पैसेज जैसे मैं कह रहा हूँ कि लिटरेचर पहले जैसे नहीं रह गई, अब आपको हर चीज़ को एकदम गौर से पढ़ना है, एकदम डीपली जाके पढ़ना ही पड़ेगा चैप्टर को, है ना। अब ये आपके, अब उसके बाद जो आपका फिफ्थ पार्ट होगा दस नंबर का, इसमें आपके सामने आपको इनमें से कोई छः क्वेश्चन दोगे, कोई से पाँच अटेम्प्ट करने हैं, है ना। ये आपके शॉर्ट आंसर्स टाइप वाले क्वेश्चंस हो गए। अब मेन सेक्शन जहाँ मैं आपको कह रहा हूँ कि, कि आपके साथ क्यों खेल रहा है, वो है आपका ये सेवन्थ वाला पार्ट, ठीक है। इसमें भी देखो आपको यही आ, कोई से भी दो क्वेश्चंस करने हैं पार्ट सिक्स के अंदर, इस वाले पार्ट में भी आप कोई से भी कोई से भी दो क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं ना, इस वाले पार्ट के अंदर भी। मेन जो खतरनाक पार्ट है वो ये वाला पार्ट है, यहाँ पे CBSE आपके साथ खेलने वाला है। पहले के टाइम पे क्या पता है यहाँ पे लोग क्या करते थे, यहाँ पे है ना समरी पढ़ के आते थे या समरी लिख देते थे। अब भाई तुम समरी नहीं लिख सकते, क्यों नहीं लिख सकते? अगर तुम इस क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ो तो यहाँ पे तुम्हारा यहाँ पे तुम्हारा दो दो चैप्टर मिक्स है, एक डीप वाटर वाले चैप्टर से एक क्वेश्चन है और इंडिगो, मतलब दोनों को क्लब करके, दोनों क्लब करके भाई साहब एक ही क्वेश्चन पूछ रहे हैं। तो अब समरी लिखना तो कैंसिल हो गया, है ना, समरी लिखना तो कैंसिल हो गया। और कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं बेसिकली कोशिश ये ये की जा रही है कि जो राइटिंग सेक्शन है उसको भी लिटरेचर के अंदर मर्ज किया जाए। तो आपके जो राइटिंग सेक्शन है ना CBSE उसको भी लिटरेचर आपके सेक्शन में टेस्ट करने वाला है, तो ये तुम याद रखना, ठीक है, ये तुम याद रखना, ठीक है। अ, तो ऐसे कुछ आपके क्वेश्चन है होने वाले हैं आपके पार्ट सेवन के अंदर। फिर अगर मैं और नीचे लेकर आऊँ तो ये देखो आपका जो पार्ट एट भी ये भी कुछ ऐसी तरीके का है। यहाँ पे देखो आ, दो यहाँ यहाँ पे भी देखो ये आपके जो आ, आपको मतलब उनकी जगह पे रख के अपने थॉट्स को एक्सप्रेस करना है, जो भी स्टोरी है उसको देख के, है ना। तो मतलब कहीं ना कहीं आपका जो राइटिंग सेक्शन वाला हिस्सा है, ये नहीं कि उसे राइटिंग सेक्शन में टेस्ट होगा, वो आपके लिटरेचर में टेस्ट होने वाला है। एक बार तुमको ये पूरा सैंपल पर गो थ्रू करना है, इनके जो आंसर्स है वो आपको एक बार देखने हैं, ठीक है। देखो जैसे कि ये वाला आपका चैप्टर आंट जेनिफर और सोफीज मदर वाला, ये दोनों को इन्होंने मिक्स कर दिया, है ना। और फिर आपसे क्वेश्चन पूछ रहे हैं, कह रहे हैं कि कन्वर्सेशन लिखो, कभी बोल देगा इनके बीच में ड्रामा क्रिएट करो, है ना। तो इस तरीके की क्वेश्चन वो देने वाले, तो लिटरेचर इतनी ईजी नहीं आने वाली। तभी मैंने आपको कहा था कि जो चैप्टर्स आपको बोले गए उनको एकदम पक्का कर लो, टाइम मिलता है तो बाकी सारे भी कर लेना। तो यार ये तो मैंने कुछ बना दिया आपके लिए एक वीडियो, ताकि आपको थोड़ी थोड़ा आप CBSE का ऑफिशियल सैंपल पर देख लो किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, है ना। तो तैयारी करो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, bye bye and take care.